हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका फिर से नए वीडियो में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं कर्ण खंड काव्य के तृतीय सर्ग का सारांश अपने शब्दों में लिखिए। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं, यह प्रश्न परीक्षा की दृष्टि से काफी ज्यादा वेरी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए दोस्तों, तो दोस्तों यार यह रहा तृतीय सर्ग और दोस्तों कर्ण द्वारा कवच कुंडल दान। तो चलिए दोस्तों, कर्ण खंडकाव्य का तृतीय सर्ग दानवीर कर्ण के कवच कुंडल दान करने के लिए प्रसंग से संबंधित है और इसका सारांश इस प्रकार है। दोस्तों, जुए में अपना सब कुछ हारने के बाद युधिष्ठिर अपने भाइयों और पत्नी द्रौपदी सहित वनों में भटकने लगे और इधर दुर्योधन ने वैष्णव यज्ञ संपन्न करके सम्राट की उपाधि प्राप्त की और दोस्तों दुर्योधन सम्राट बनकर प्रसन्न था। साथ ही उसकी प्रसन्नता का एक कारण यह भी था कि कर्ण ने अर्जुन को मारने का प्रण किया। दोस्तों जब तक वध ना करूं, जब दोस्तों जब तक वध ना करूं, जब तक अर्जुन के हरूं ना प्राण, तब तक मतलब जब तक वध ना करूं, जब तक हाँ, अर्जुन के हरूं ना प्राण, तब तक जो भी कुछ मांगे दे दूंगा वह दान। दोस्तों तब तक मांस और मदिरा दोनों गोरक्त समान, तब तक चरण ना धुलवाऊंगा जो भी हो परिणाम। दोस्तों कर्ण की इस भीषण प्रतिज्ञा को सुनकर दुर्योधन को बहुत खुशी हुई, क्योंकि पांडव पक्ष में अर्जुन ही उसका सबसे प्रबल शत्रु था। दूसरी ओर युधिष्ठिर कर्ण की प्रतिज्ञा सुनकर चिंतित थे, क्योंकि वह जानते थे कि कर्ण एक महान योद्धा है और वह अपने इस प्रण को पूरा कर सकता है। और कौरव पक्ष में भीष्म, द्रोण, कृपाचार्य, अश्वत्थामा आदि एक से बढ़कर एक वीर वीर थे, परंतु कर्ण उन सभी में अद्वितीय था। युधिष्ठिर यह भी जानते थे कि जब तक कर्ण के पास दिव्य कवच और कुंडल है तब तक उसे परास्त करना असंभव है। दोस्तों कर्ण के प्रण को सुनकर देवराज इंद्र भी चिंता में पड़ गए और क्योंकि वह अर्जुन के पिता थे, उन्होंने अर्जुन को बचाने के लिए कर्ण से कवच और कुंडल दान में मांगने का निश्चय किया। और वह जानते थे कि कर्ण दान पाने की इच्छा से आए हुए किसी भी व्यक्ति को निराश नहीं करता। और इंद्र के इस षड्यंत्र को सूर्य ने जान लिया और उन्होंने अपने सत मतलब अपने पुत्र कर्ण की चिंता थी, अतः उन्होंने कर्ण को स्वप्न में आकर सारी बात बता दी और कवच कुंडल देने से मना कर दिया। परंतु दोस्तों परंतु कर्ण ने यह कहकर सूर्यदेव की बात मानने से इनकार कर दिया कि ब्राह्मण मांगे दान, कर्ण ने हाथों की मोड़ और उन्हें वज्र से इसके पहले ही वह देगा तोड़। दोस्तों सूर्यदेव ने उसे समझाने का प्रयत्न किया परंतु विफल रहा। और जब इंद्र ब्राह्मण के वेश में कर्ण के सम्मुख कवच कुंडल दान में पाने की आशा में उपस्थित हुए तो कर्ण ने सहर्ष देवराज इंद्र की मूर्छा पूर्ण कर दी और मतलब उनकी इच्छा पूर्ण कर दी। और कर्ण जानता था कि कवच और कुंडल के बिना अर्जुन उस पर हावी हो सकता है, परंतु कर्ण ने अपने सामर्थ्य पर विश्वास रखते हुए दान देने का अपना प्रण पूरा किया। और वह जानता था कि इंद्र ही ब्राह्मण वेश में आए हैं, तथापि उसने इंद्र को निराश नहीं किया। और इंद्र इच्छा मतलब इंद्र की इच्छा तो पूरी हो गई, परंतु इंद्र को लगा कि मानो वह ठगे गए हों। उन्होंने कर्ण की मुलक्कट में की मतलब मुलक्कट से प्रशंसा की और इस पूरे प्रसंग से कर्णवीर की दानवीरता का पता चलता है। उसने जीवन भर अपने इस प्रसंग का पूरी निष्ठा से पालन किया। तो दोस्तों आशा करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आएगी। वीडियो अगर पसंद आई लाइक शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और आगे की कहानी जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और आने वाली वीडियो ज़रूर देखें।